जय हिंद साथियों, नमस्कार। मैं चैतन्य कुमार और आप जुड़ चुके हैं हमारे यूट्यूब पेज JHARKHAND IQ से। और आज हम सब कवर करने वाले हैं jharkhand का वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जो नए राजकीय चिन्ह, राजकीय प्रतीक चिन्ह जो चेंज हुआ है jharkhand में। पहले जो है चार अक्षरों के बीच अशोक चक्र था और अब एक वृत्ताकार अंतर नर्तक, हाथी और पलाश का फूल वगैरह के बारे में चर्चा किया गया, उसके बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे। साथ ही इसी सेशन में जनगणना 2021 से संबंधित जो जनजातीय क्षेत्रफल और साक्षरता दर इससे संबंधित है, jharkhand का स्थान भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से, जनसंख्या की दृष्टि से, जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से, उस सारे के बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे इस सेशन में। तो आज डे नंबर टू है और आप सब इसी समय पे हर दिन सात बजे शाम को ही, सात बजे शाम को ही आप जुड़ जाएंगे, जो एवरीडे सात बजे शाम को इसी चैनल के माध्यम से आपको ये Jharkhand GK का एक डोज जो सोने से पहले का रिवीजन हमने चलाया है उससे संबंधित आप लोग मिल पाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं। आज जो है jharkhand सरकार द्वारा जो नया लोगो चेंज किया गया उसके बारे में हम लोग ऑब्जेक्टिव चलेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। पहला नंबर क्वेश्चन, jharkhand राज्य का, jharkhand राज्य का जो राजकीय वृक्ष है उसका नाम क्या है? चलिए समय ना गवाते हुए फास्ट इसका सेट चले जाएंगे क्योंकि ये इजी क्वेश्चन सारे आते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा यहाँ पे। दूसरा क्वेश्चन, jharkhand राज्य का राजकीय पुष्प क्या है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पलाश। चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन, jharkhand राज्य का राजकीय पशु, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए चौथा नंबर, jharkhand राज्य का राजकीय पंछी, तो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कोयल। चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन, सुमिलित करना है कि राजकीय पंछी और यहाँ पे राजकीय प्रतीक दिया गया है जो जैसे वृक्ष, फूल, पुष्प, पशु, पंछी और उसके वैज्ञानिक नाम जो है उससे मिलाना है। तो वृक्ष को, राजकीय वृक्ष जो यहाँ पे, अ, साल वृक्ष है उसे क्या कहा जाता है? तो सोरिया रोबस्टा, ये सही मिलान है। पुष्प जो है पलाश का फूल है उसे बुटिया मोनोस्पर्मा कहा जाता है, ये भी सही है। पशु जो है वो हाथी है तो इसे एलिफस मैक्सिमस कहा जाता है, ये भी सही है। पंछी जो है एडोनेमस और अस्कुलोपेसियस कहा जाता है, वो भी सही है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, ऑप्शन नंबर ये सही हो जाएगा। चलिए छठा नंबर क्वेश्चन, jharkhand राज्य के नए राज्य के चिन्ह का अनावरण किस तिथि को किया गया था, किया गया है? ठीक है, जो अनावरण रखा गया था, मतलब बन करके तैयार किया गया था, वो कब? तो 14 अगस्त 2020 को, 14 अगस्त 2020 को इसके अगले दिन ही इसको एक प्रभावित तिथि घोषित कर दिया गया, मतलब 15 अगस्त 15 अगस्त 2020 को इसका मान्यता दे दिया गया। ठीक है, चलते हैं आठवां नंबर क्वेश्चन से। आठवां नंबर क्वेश्चन, झारखंड राज्य के नए राज्य चिन्ह का विन्यास क्या है? ठीक है, राज्य चिन्ह का जो किस तरह से उसका बनाया गया वो आकृति क्या है? तो एक वृत्ताकार आकृति में इसे ढाला गया है, जो सात प्रकार की सर्कुलर आकृति बनाया गया है। ठीक है, नौ नंबर क्वेश्चन, झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह के वृत्ताकार खंड में किस रंग का प्रयोग किया गया है? तो जितने भी वृत्ताकार खंड बनाए गए हैं उसमें जो आकृ रंग लगाए गए वो हरा कलर के रंग से आकृति सर्कल किया गया है। दसवां नंबर क्वेश्चन, झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में चिन्ह के वृत्ताकार खंड में प्रयुक्त हरा रंग को दर्शाता है। हरा रंग क्या दर्शाता है? तो हरा रंग जो है हमेशा झारखंड की हरियाली व वन संपदा को दर्शाता है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ग्यारह नंबर, झारखंड राज्य के नए राज्य चिन्ह में कितने हाथियों को दर्शाया गया है? जो हाथियों की संख्या इसमें दर्शाया गया नए राज्य के चिन्ह में, वो हाथियों की संख्या कितनी है? तो सही टिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी चौबीस। चलिए अगला क्वेश्चन, झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह को दर्शाया गया हाथी प्रतीक क्या है? प्रतीक जो है बताना है कि हाथी झारखंड राज्य में जो दिखाया गया है वो किसके प्रतीक देती है? तो सही टिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो राज्य के ऐश्वर्य को और प्रचुर प्राकृतिक संसाधनों व समृद्धि को दर्शाता है हाथी। ठीक है, तेरहवां नंबर क्वेश्चन, झारखंड राज्य के नए राज्य के चिन्ह में कितने पलाश फूल को दर्शाया गया है? पलाश फूलों की संख्या कितनी दर्शाई गई? तो हाथी और पलाश फूल याद रखिएगा ये चौबीस चौबीस दोनों में है। ठीक है, चौदह नंबर क्वेश्चन, झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह को चिन्ह में दर्शाया गया पलाश का फूल इनमें से किसका प्रतीक है? पलाश का फूल जो हम लोगों को क्या संबोधित करती है? तो सही ठीक हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राज्य के अप्रतिम सौंदर्य का प्रतीक बताते हैं। ठीक है, पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में इनमें से किस चित्रकारी को दर्शाया गया है? ठीक है, तो किस चित्रकारी को दर्शाया गया है? तो सही ठीक हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये शौर्य चित्रकारी को दर्शाया गया है। ऑप्शन नंबर ये सही ठीक हो जाएगा, शौर्य चित्रकारी। चलिए अगला क्वेश्चन, झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में शौर्य चित्रकारी में कितने सॉरी कितने नर्तक को दिखाया गया है? कितने नर्तक को दिखाया गया? नर्तक की संख्या यहाँ पे आपसे पूछा गया है। तो नर्तक कितने हैं? तो नर्तकों की संख्या जो दर्शाई गई थी नए चित्र में, नए प्रतीक में, वो अड़तालीस दिखाई गई है। अगला क्वेश्चन, झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में प्रदर्शित और चित्रकारी इनमें से किस किसे प्रतिबंधित जो है प्रतिबिंबित करती है? तो इसमें से कौन से वो सुंदरता को दिखाती है? सही टिक लगाना है ऑप्शन नंबर ये जनजातीय एवं उसके समृद्धि व सांस्कृतिक विरासत को। ठीक है, चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन, झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में प्रदर्शित सौर चित्रकारी का संबंध मुख्य किस राज्य से है? सौर चित्रकारी का संबंध किस राज्य से है, ये संबंध बताना है, राज्य का नाम। तो सही टिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन, झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में प्रयुक्त सौर चित्रकारी इनमें से किस अन्य चित्रकारी के ही समान है? मतलब झारखंड जो सौर चित्रकारी उड़ीसा से संबंधित है वो अन्य किस चित्रकारी से संबंधित संबंध रखता है, मतलब उससे संबंधित रखता है, तो वारली चित्रकारी से संबंधित रखता है, ये साउथ से संबंधित है। चलिए झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह के अंतिम चक्र में कितने सफेद वृत्ताकार जो सर्कल बनाए गए हैं, वृत्ताकार बनाए गए हैं, वो संख्या बतानी है, टोटल कितनी संख्या है। चलिए ऑप्शन नंबर साठ सी, साठ सर्कल बनाए गए हैं, वृत्ताकार बनाए गए हैं। आगे क्वेश्चन, झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में, नए प्रतीक चिन्ह के केंद्रीय विभाग में इनमें से क्या दिखाया गया है? जो केंद्रीय विभाग मतलब जो बीच में है, बीच में वो क्या दिखाया गया है, यहाँ पे बीच का भाग बताना है। तो बीच में जो दिखाया गया है वो अशोक चक्र, अशोक स्तंभ, सॉरी अशोक स्तंभ दिखाया गया है। बाईसवां नंबर क्वेश्चन, झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह के केंद्रीय भाग में प्रदर्शित अशोक स्तंभ इनमें से किससे रेखांकित करता है? अशोक स्तंभ जो है हम सबों को क्या संबोधित करती है, क्या संकेत करती है? सही ठीक हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। क्या ये उत्तम सहकारी और संघवाद को बताती है, और सहकारी संघवाद में झारखंड की सहभागिता को बताती है, और सहकारी संघवाद में झारखंड की अद्वितीय समीक्षा को बताती है। अब एक नज़र डाल लेते हैं इसका जो ये है मैप, देखिए इसका जो अंतिम में यहाँ पे सत्यमेव जयते लिखा हुआ रहता है। ये सर्कल जो है टोटल सिक्सटी है, नर्तकों की संख्या फोर्टी एट है, और ये फ्लास फूल की संख्या कितनी है, ट्वेंटी फोर है, और जो हाथी हैं वो भी ट्वेंटी फोर है, और इससे बाहर वाला भाग जो है वो गवर्नमेंट झारखंड लिखा, गवर्नमेंट ऑफ झारखंड लिखा हुआ है। बाहरी वाला भाग, फिर उसके बाहर सर्कल जो है वैकेंट है, खाली जगह है। बाकी ये जो भी सर्कल किए गए हैं वो किससे किए गए हैं, तो हरे रंग के कलर से ये सर्कल किए गए हैं। क्लियर है। चलिए अब चलते हैं आगे, जो जनगणना का हम लोग पाठ चलेंगे। जनगणना 2011 में जो झारखंड का जनगणना हुआ था 2011, उससे संबंधित क्वेश्चन यहाँ ऑब्जेक्टिव देख लेंगे। दोस्तों यदि आपको ये चैनल पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक करेंगे और शेयर करेंगे। ऐसे ऑब्जेक्टिव हर एक दिन आप सात बजे इसी चैनल के माध्यम से जुड़ करके आप एक शॉर्ट टाइम रिवीजन के लिए कर पाएंगे, टाइम दे पाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
झारखंड राज्य की कुल जनसंख्या है, झारखंड राज्य में कुल जनसंख्या है तो ये सब सारे को जुबान नहीं होगा, तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हजार एक सौ चौंतीस सही ऑप्शन हो जाएगा ये। चलिए दूसरा क्वेश्चन, झारखंड राज्य की जनसंख्या देश की कुल जनसंख्या का कितने प्रतिशत है? तो सही टिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 2.72, लेकिन क्षेत्रफल यदि पूछा जाएगा तो 2.42%। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। तीसरा नंबर, जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड का भारत में कौन स्थान है? स्थान बताना है। तो जनसंख्या की दृष्टि से पंद्रहवां स्थान है, लेकिन क्षेत्रफल की दृ-, सॉरी, जनसंख्या की दृष्टि से चौदहवां स्थान, लेकिन क्षेत्रफल की दृष्टि से पंद्रहवां स्थान। चलिए आगे कहते हैं, राज्य की कुल जनसंख्या में महिलाओं का प्रतिशत कितना है? राज्य की कुल जनसंख्या में महिलाओं का प्रतिशत कितना है? तो 48.68%, चार छः आठ आठ, ऐसा याद रखिएगा, चार छः आठ आठ। ठीक है, राज्य की कुल जनसंख्या में पुरुषों का प्रतिशत कितना है? तो महिलाओं का था चार छः आठ आठ, ये था, और पॉइंट में भी देना है, तो उसमें से घटा देंगे तो कितना हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा 51.32%। चलिए नेक्स्ट सिक्स नंबर, राज्य की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति यानी एससी का प्रतिशत लगभग कितना है? एससी लोग के प्रतिशत बताना है, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 12, एससी, एससी लिखेंगे, सी लिखेंगे तो 6, ठीक है, लास्ट में क्या करेंगे 6, 6 दूना 12, यहाँ 12 याद रखेंगे, 12%। फिर है राज्य की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति का प्रतिशत क्या है? अनुसूचित जनजाति मतलब एसटी, एसटी का जो है एसटी मतलब तेरह, तेरह दूना छब्बीस, ठीक है, ये याद रखेंगे ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, फिर है एट नंबर क्वेश्चन, राज्य की कुल जनसंख्या में अल्पसंख्यकों का प्रतिशत लगभग कितना है? अल्पसंख्यक का प्रतिशत बताना है, तो अल्पसंख्यकों का प्रतिशत जो है सही टिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर उन्नीस, बी नंबर ऑप्शन। ठीक है, राज्य की कुल जनसंख्या में सॉरी राज्य की कुल जनसंख्या में जीरो वर्ष से छः वर्ष के आयु के बच्चों की प्रतिशत लगभग कितनी है? तो सही टिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सोलह परसेंट। ठीक है, अगला दसवां नंबर क्वेश्चन, झारखंड राज्य का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला, सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? रांची। रांची का स्थापना कब होता है? तो अठारह सौ निन्यानवे में। धनबाद का स्थापना अठारह उन्नीस सौ छप्पन में, और लातेहार का स्थापना चार अप्रैल दो हज़ार एक को, और लोहरदगा का उन्नीस सौ तिरासी को, गुमला का भी उन्नीस सौ तिरासी को। चलिए अगला क्वेश्चन, झारखंड राज्य का दूसरा सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला, दूसरा सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा होगा? तो सही टिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी धनबाद, 1956 में इसका स्थापना होता है। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन, झारखंड राज्य का न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला, सबसे कम जनसंख्या कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, कौन से जिला में है? तो लोहरदगा में सबसे कम जनसंख्या है। तेरहवां नंबर क्वेश्चन, राज्य में 2001 से 2011 के दौरान दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर का अंकित किया गया है। 2001 से 2011 के दौरान जो जनसंख्या वृद्धि दर है वो कितने मापा गया है? तो सही टिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बाईस पॉइंट फोर टू, ठीक है, बाईस point four two, twenty two point four two. चलिए आगे, दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर के अनुसार झारखंड का देश में राज्यों कौन स्थान है? दशकीय वृद्धि के अनुसार झारखंड का स्थान जो है बताना है, भारत में कौन स्थान लाया है, ये तो दसवां स्थान है जनसंख्या वृद्धि दर। चलिए अगला क्वेश्चन है, राज्य में 2001 से 11 के बीच सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि वाला जिला कौन सा है? सबसे ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि जो हुआ है वो हमारे कोडरमा से हुआ है, ऑप्शन नंबर ये सही हो जाएगा। चलिए सोलहवां नंबर क्वेश्चन, राज्य में 2001 से 11 के बीच न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि वाला दर, सबसे कम जनसंख्या वृद्धि कहाँ हुई? तो धनबाद में, ऑप्शन नंबर ये सही हो जाएगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन, झारखंड राज्य में, झारखंड राज्य का जनसंख्या घनत्व कितना है प्रति वर्ग किलोमीटर बताना है आपको, तो सही टिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 414 सही है। एटीन नंबर क्वेश्चन, राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला धनबाद जिला है, ठीक है। आगे चलते हैं, नाइनटीन नंबर क्वेश्चन, राज्य में न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला, सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला, मतलब बहुत कम लोग वो क्षेत्र में दिख पाते हैं, वो, वो कौन सा क्षेत्र है? डिस्ट्रिक्ट का नाम बताना है, तो सिमडेगा। सिमडेगा में जगह तो बहुत है लेकिन वहाँ कम लोग, कम आबादी वहाँ पे पाई जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, ट्वेंटी नंबर, जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से झारखंड का देश में, देश के राज्यों में कौन सा स्थान पे है? देखिए जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से जो स्थान है वो झारखंड का भारत में कौन सा स्थान है? तो चौदहवां स्थान है। जनसंख्या की दृष्टि से भी चौदहवां स्थान, लेकिन जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से भी चौदहवां स्थान, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं।
झारखंड राज्य का लिंगानुपात प्रति हजार पुरुष पर बताना है, महिलाएं कितनी हैं, तो सही टिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी नौ सौ उनचास महिला प्रति पुरुष। ठीक है, लिंगानुपात की दृष्टि से झारखंड का देश में राज्यों का स्थान कितना है? लिंगानुपात की दृष्टि से यहाँ पे आपको आंकड़ा पूछा गया है, तो सत्रहवां स्थान है। ठीक है, पंद्रहवां स्थान था क्षेत्रफल की दृष्टि से, जनसंख्या दृष्टि से चौदहवां स्थान, और सत्रहवां स्थान हो गया आपका लिंगानुपात की दृष्टि से, जनसंख्या वृद्धि से दसवां स्थान। ठीक है, घनत्व की दृष्टि से चौदहवां स्थान। झारखंड राज्य में ग्रामीण लिंगानुपात कितना है? झारखंड राज्य में जो है ग्रामीण लिंगानुपात कितनी है, तो नौ सौ इकसठ, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। चलिए चौबीस नंबर, झारखंड राज्य में नगरीय लिंगानुपात कितनी है? नगर में रहने वाले लोगों की लिंगानुपात कितनी है, तो सही ठीक हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी नौ सौ दस लोग, नौ सौ दस महिला प्रति पुरुष। आगे झारखंड राज्य में अनुसूचित जाति का लिंगानुपात कितना है? एससी का लिंगानुपात यहाँ पे आपसे पूछा गया। ये सारे इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन पर भी एक शॉर्ट रिवीजन के लिए चल देते हैं। ऑप्शन नंबर डी नौ सौ पचास एससी के लिए, और एसटी के लिए कितनी है, तो एसटी के लिए जो सही टिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एक हज़ार तीन। यहाँ पे लड़कियों की संख्या ज़्यादा देखी पाती है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, झारखंड राज्य में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला ऑप्शन नंबर डी पश्चिम सिंहभूम। ठीक है, पश्चिम सिंहभूम घाटशिला संबंधित क्षेत्र में, पूर्वी सिंहभूम घाटशिला सॉरी पड़ता है। आगे चलते हैं, झारखंड राज्य में न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला, सबसे कम लिंगानुपात किस जिले में है? तो सही ठीक हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी धनबाद। ठीक है, अगला चलते हैं ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन, झारखंड राज्य का शिशु लिंगानुपात कितना है? झारखंड राज्य का शिशु लिंगानुपात, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, ये सब सारे छोड़ स्किप किया जा सकता है, ये सारे क्वेश्चन को स्किप कर सकते हैं आप यहाँ पे। चलिए अगला क्वेश्चन, झारखंड राज्य में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला, तो ऑप्शन हो जाएगा सही बी नंबर पश्चिम सिंहभूम शिशु लिंगानुपात में सर्वाधिक है। और न्यूनतम शिशु लिंगानुपात सबसे कहाँ है? सबसे कम न्यूनतम कहाँ है? धनबाद में। ठीक है, आगे देखते हैं, साक्षरता दर जो झारखंड में है वो कितनी है? तो छियासठ point four one, option number B हो जाएगा सही आंसर। फिर बताया जाए केंद्र शासित को मद्देनजर रखते हुए जो यहाँ के साक्षरता दर है झारखंड का वो कितने स्थान पे है? तो ऑप्शन नंबर बत्तीस सी नंबर हो जाएगा, बत्तीसवें स्थान पे है। चलिए आगे देखते हैं, पुरुष साक्षरता दर झारखंड में कितनी है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सतहत्तर है। और महिला साक्षरता दर कितनी है? फिफ्टी फाइव है, सॉरी।
आगे देखते हैं, झारखंड राज्य में ग्रामीण साक्षरता दर कितनी है? तो ग्रामीण साक्षरता दर जो है थर्टी, थर्टी सिक्स नंबर का सही टिक लगाना है ग्रामीण साक्षरता दर, तो ऑप्शन नंबर ये इकसठ परसेंट है ग्रामीण साक्षरता दर। फिर आगे बात करें झारखंड राज्य में नगरीय साक्षरता दर, नगरीय साक्षरता दर जो है वो सही टिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 82 नगरीय साक्षरता दर है, मतलब शहर में ज़्यादा पढ़े लिखे की संख्या होती है। झारखंड राज्य में सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला, सबसे सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला जो है वो रांची हो गया। न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला पाकुड़ हो गया, ठीक है। यहाँ पे न्यूनतम साक्षरता पूछा गया है तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही, ठीक। चालीस नंबर क्वेश्चन, झारखंड राज्य में सर्वाधिक पुरुष साक्षरता दर वाला जिला तो रांची हो जाएगा, जहाँ पे पुरुष और महिला जहाँ दोनों साक्षरता होते हैं वहीं पे सबसे ज़्यादा साक्षरता दर होता है, तो इसे ही याद कीजिएगा, ये पाकुड़ हो जाएगा। चलिए अगला 42 नंबर क्वेश्चन, झारखंड राज्य में सर्वाधिक महिला साक्षरता दर वाला जिला, साक्षरता दर वाला जिला वही महिला और पुरुष जहाँ भी देखा जाए सबसे ज़्यादा साक्षरता दर वही हो गया एक साथ, ठीक है। न्यूनतम पूछा जाए तो फिर ये न्यूनतम भी क्या हो जाएगा, पाकुड़ हो जाएगा, ठीक है। जहाँ पे जहाँ भी साक्षरता दर अधिक होगा वहाँ पे महिला और पुरुष दोनों की साक्षरता दर अधिक होगी, जहाँ पे साक्षरता दर कम होगा वहाँ पे महिला और पुरुष दोनों की साक्षरता दर कम होगी, याद रख लीजिएगा। चौवालीस नंबर क्वेश्चन, झारखंड राज्य में सर्वाधिक अनुसूचित जाति की संख्या वाला जिला कौन सा? सर्वाधिक अनुसूचित जाति यानी एससी, सबसे ज़्यादा जो है एससी कहाँ मिलते हैं? तो पलामू क्षेत्र की ओर, जो पाट क्षेत्र की तरफ पड़ते हैं। फिर है झारखंड राज्य में न्यूनतम अनुसूचित जनजाति वाला जिला, न्यूनतम अनुसूचित जनजाति जो है, सॉरी न्यूनतम अनुसूचित जाति एससी, ये कहाँ मिलते हैं? तो ऑप्शन नंबर ये लोहरदगा, लोहरदगा में कम एससी की का मिलते हैं। झारखंड में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जनजाति वही पाट क्षेत्र में ही लगभग देखने को मिलता, सॉरी पाट क्षेत्र के नीचे वाले भाग को में देखने को मिलता है, तो जो पाट क्षेत्र रांची पाट क्षेत्र कहेंगे तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, झारखंड राज्य में न्यूनतम अनुसूचित जनजाति एसटी, न्यूनतम अनुसूचित जनजाति कहाँ है? तो सही टिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कोडरमा, ठीक है। आगे चलते हैं 48 नंबर क्वेश्चन, 48 नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि सबसे ज़्यादा जो अनुसूचित जनजाति है एसटी, ठीक है, वाला जिला कौन सा है? सबसे ज़्यादा एसटी वाला जनजाति कहाँ पे है? तो सही टिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर सॉरी, ठीक है, सबसे सर्वाधिक जन एसटी वाला जनजाति वाला क्षेत्र, जाति वाला क्षेत्र, एससी वाला क्षेत्र है, तो सबसे ज़्यादा जो एससी क्षेत्र पाया जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी चतरा में पाया जाता है। नेक्स्ट है न्यूनतम एससी जो अनुसूचित जनजाति है एसटी वो कहाँ पे पाया जाएगा? तो सबसे कम जो पाया जाता है ऑप्शन नंबर ये पाकुड़ के क्षेत्र में, ठीक है। अगला पचास नंबर क्वेश्चन देखते हैं, झारखंड राज्य में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाला, प्रतिशत के ध्यान में रखते हुए अनुसूचित जनजाति मतलब एसटी का सबसे ज़्यादा जो होगा वो कहाँ पे है? तो ऑप्शन बी खूंटी। प्रतिशत के आधार पे खूंटी, लेकिन जनसंख्या के आधार पे रांची। ठीक है, आगे चलते हैं। सर्वाधिक फिर है झारखंड राज्य में न्यूनतम अनुसूचित जनजाति वाला प्रतिशत के आधार पे सबसे कम कहाँ पे है? तो ऑप्शन नंबर बी कोडरमा में है सबसे कम एसटी। ठीक है, अगला चलते हैं 52 नंबर, झारखंड राज्य में सर्वाधिक अल्पसंख्यक प्रतिशत वाला जिला, सबसे कम अल्पसंख्यक लोग जो पाए जाते हैं वो सिमडेगा की ओर पाए जाते हैं, पहाड़ क्षेत्र से नीचे वाले भाग। 53 नंबर क्वेश्चन, झारखंड राज्य में न्यूनतम अल्पसंख्यक प्रतिशत वाला जिला, न्यूनतम अल्पसंख्यक प्रतिशत वाला जहां सॉरी सब सर्वाधिक जो है सिमडेगा में पाया जाता है, लेकिन न्यूनतम जो है अब ऑप्शन नंबर ये सरायकेला में पाया जाता है। यहाँ पे हमने गलत टिक लगवाया, ऑप्शन नंबर सिमडेगा सही होगा। ठीक है, सर्वाधिक यहाँ पे पूछा गया आपसे। चलिए 54 नंबर क्वेश्चन, राज्य में पुरुषों की कुल जनसंख्या कितनी है? राज्य में पुरुषों की संख्या आपसे पूछी गई है और सही टिक लगाना ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, आगे महिलाओं की संख्या पूछी गई तो महिलाओं की संख्या कितनी है? यहाँ पे महिलाओं की संख्या सही टिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। 56 नंबर क्वेश्चन, राज्य में 0 से 6 वर्ष की आयु के बच्चों की कुल जनसंख्या कितनी है? 2011 के अनुसार डाटा से आपसे पूछी जा रही है, तो यहाँ पे सही टिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तिरपन लाख नवासी हजार पाँच सौ पंचानबे। ठीक है, आगे राज्य में अनुसूचित जनजाति के व्यक्तियों की कुल जनसंख्या कितनी है? अनुसूचित जनजाति के व्यक्तियों की संख्या आपसे पूछी गई है, तो सही टिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। ठीक है, आगे इस बार क्वेश्चन को स्किप किया जा सकता है यहाँ पे, अब क्योंकि इस बार पूछने योग्य क्वेश्चन नहीं है। आगे चलते हैं, राज्य में अनुसूचित जनजाति के व्यक्तियों की कुल जनसंख्या कितनी है? तो कुल जनसंख्या जो अनुसूचित जाति हैं उनका जो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा उनचालीस लाख पचासी हजार छः सौ चौवालीस। ठीक है, आगे चलते हैं। देखिए यहाँ से 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड राज्य में कुल श्रमिकों की संख्या कितनी है? 2011 की जनगणना के अनुसार जो श्रमिक हैं उनका आंकड़ा कितना तैयार किया गया था? तो एक करोड़ तीस लाख अंठानबे हजार दो सौ चौहत्तर। ठीक है, अगला क्वेश्चन 60 नंबर, राज्य में कुल श्रमिकों के पुरुष, राज्य में जो श्रमिक पुरुष हैं उसकी प्रतिशत कितनी है? तो सही टिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये चौंसठ प्रतिशत है, चौंसठ प्रतिशत। चलिए आगे चलते हैं 61 नंबर, राज्य में महिला श्रमिक की प्रतिशत पूछा गया है आपसे, तो महिला श्रमिक कितना है?
सॉरी प्रतिशत में नहीं, कुल संख्या में पूछा गया, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही आंसर। और यहाँ पे प्रतिशत, यहाँ सॉरी यहाँ पूछा गया है निम्न जिलों को उनकी जनसंख्या के अनुसार कम से ज़्यादा, है ना, कम से अधिक जनसंख्या के क्रम में सजाना है कि कौन सी जिला में सबसे कम जनसंख्या, उसके बाद उसके बाद उसके बाद, ठीक है, ठीक है, उनसे ज़्यादा संख्या की ओर बढ़ते जाना है, कम से ज़्यादा की ओर बढ़ना है। तो ऑप्शन नंबर सही टिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसका, देखिए हाँ जिला का पूछा गया, जिला का पूछा गया, तो सही टिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। पहले जो है सो किसका है, लोहरदगा का है, उसके बाद हो गया चौथा नंबर खूंटी, उसके बाद पहला नंबर सिमडेगा और फिर दूसरा नंबर कोडरमा, ठीक है। नेक्स्ट है, यहाँ पे कम से ज़्यादा, सॉरी अधिक से कम पूछा गया है, तो अधिक से कम नंबर में ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जो कि पहला रांची है सबसे अधिक में है, उसके बाद धनबाद में है, उसके बाद गिरिडीह में है, फिर पश्चिम सिंहभूम में है, ठीक है। आगे चलते हैं, चौसठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। झारखंड राज्य के निम्न जिलों को घटते लिंगानुपात के क्रम में व्यवस्थित करें, तो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो घटते लिंगानुपात है उसका नंबर सही ठीक हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। पहला है पश्चिम सिंहभूम, खूंटी, गुमला और पाकुड़, ठीक है। आगे देखते हैं 65 नंबर क्वेश्चन, झारखंड राज्य में निम्न जिलों के बढ़ते हुए साक्षरता दर के क्रम में होता है। साक्षरता दर बढ़ते क्रम में सबसे कम, उसके बाद उसके बाद तो सबसे कम जो है जैसे कि पाकुड़ जानते हैं, तो पाकुड़ वाला जो जो ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर बी ही हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर उसके बाद देखते हैं, पाकुड़ के बाद होता है साहेबगंज, साहेबगंज बाद गोड्डा, उसके बाद है लोहरदगा, ठीक है, सॉरी लातेहार। तो ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा सही, ठीक। छियासठ नंबर क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड राज्य में अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी राज्य की कुल जनसंख्या का कितनी भागीदारी है? जो टोटल जनसंख्या है झारखंड की उसमें ओबीसी की प्रतिशत मात्रा बतानी है। तो सही ठीक हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चालीस प्रतिशत लगभग ओबीसी है। आगे sixty six number, sixty seven number, राज्य में सर्वाधिक अन्य पिछड़ा वर्ग की जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? सबसे पिछड़ा मतलब सर्वाधिक जनसंख्या वाला ओबीसी, ओबीसी वाला सबसे जनसंख्या वाला जिला कौन सा है, सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला? तो सही टिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गिरिडीह में सबसे सर्वाधिक जो है ओबीसी कैंडिडेट रहते हैं। अगला क्वेश्चन 68 नंबर और अंतिम नंबर क्वेश्चन आप लोग झारखंड से यहाँ से जीके से देख रहे हैं। राज्य में निम्न में से किस अनुसूचित जनजाति की संख्या सर्वाधिक है? राज्य में सबसे ज़्यादा जनसंख्या जनजाति वाला कौन सा है? तो संथाल जनजाति का सब सर्वाधिक है, 34%, ठीक है।
चलिए आगे बात कर लेते हैं कि आज जो हम लोग सेशन जो देखें झारखंड जीके का डे टू देखें, अगला क्वेश्चन डे में हम लोग चलेंगे आदिम जनजाति से संबंधित, जो टोटल आठ प्रकार के आदिम जनजाति है उसका हम लोग डे थ्री में कल के सेशन में आप यही टाइम पे सात बजे समय में ही आप वहाँ पे देख पाएंगे। और सोने से पहले एक बार रिवीजन जरूर इस लाइव सेशन में आकर के कर लें। धन्यवाद।